बीते सात मार्च को पशु व्यवसायी Katoriya बसमत्ता निवासी मोहम्मद सुल्तान से लूट के मामले का बांका टाउन थाना ने उद्भेदन कर दिया है। पुलिस ने मास्टरमाइंड कुंदन कुमार के साथ ही गिरोह के चार अन्य सदस्य को भी गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। सुल्तान अपने नानी घर चुरैली आ रहा था। इसी दौरान कुंदन ने अपने साथियों के साथ सुल्तान से खस्सी और बाइक सहित छत्तीस हजार पाँच सौ रुपये की लूट कर ली। कुंदन के साथ इस लूट की घटना को अंजाम देने में राजकुमार, मिथिलेश नीरज एवं प्रदीप यादव ने साथ दिया था। इस मामले में थानाध्यक्ष राजेश झा ने बताया कि इस गिरोह का जाल जिले के बाहर भी फैला हुआ है। कुंदन पर लूट, अपहरण, चोरी सहित अन्य मामले दर्ज है। कुंदन की तलाश bhagalpur व झारखंड के कई जिलों में हो रही है। इससे पहले भी कुंदन जेल की हवा खा चुका है। बताया गया कुछ माह पूर्व एलएनटी कर्मी से थाना क्षेत्र के प्रभावती नगर के पास हुई तिरसठ हजार रुपये की लूट को भी इसी गिरोह ने अंजाम दिया था। सभी ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। थानाध्यक्ष ने बताया कि सभी को स्पीडी ट्रायल चलाकर सजा दिलाई जाएगी।
इसमें हम लोग यहाँ शहर में कुछ आपराधिक घटनाएं घटित हुई थी, जिसमें एक अपराधी कुंदन कुमार जो बांका थाना क्षेत्र का ही है, उसकी संलिप्तता पाई गई थी। हम लोग उसकी काफ़ी तलाश कर रहे थे। अभी वो चार कांडों में वांछित है, लूट के कांड है और इसके अलावा भी पूर्व से भी कई कांडों में आरोपित रहा है। तो उसकी गिरफ्तारी हम लोगों ने की है। उसके पास से लूट की मोटरसाइकिल, लूट का मोबाइल के साथ साथ चार उसके अन्य सहयोगियों को भी गिरफ्तार किया गया है। उसने कई कांडों में अपनी संलिप्तता स्वीकार भी की है और उसके साथ सबसे बड़ा साक्ष्य है कि उसके पास से ही लूटी हुई मोटरसाइकिल और लूटा हुआ मोबाइल फोन बरामद हुआ है।
बांका जिला के Belhar थाना क्षेत्र में एक युवक की गुरुवार को संदिग्ध स्थिति में मौत हो गई। युवक एक माह पूर्व बेंगलुरु से लौटा था। इस दौरान स्वास्थ्य विभाग की टीम जब उसका चेकअप करने और क्वारंटीन करने गई तो वह घर से फरार हो गया था। इधर युवक की मौत की सूचना पर स्वास्थ्य विभाग और पुलिस प्रशासन युवक के घर पहुंची और उसके शव को कब्जे में ले लिया। मृत युवक का सैंपल जांच के लिए सदर अस्पताल भेज दिया गया है। बताया जाता है कि युवक बेंगलुरु में रहता था और वह एक माह पूर्व ही अपने घर लौटा था। बाद में उसकी तबीयत खराब हो गई। इस दौरान वह किसी निजी चिकित्सक के यहाँ अपना इलाज करा रहा था। इसी बीच उसकी मौत हो गई। थानाध्यक्ष ने बताया कि पुलिस मामले की जांच कर रही है। वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से बचाव को लेकर केंद्र सरकार के द्वारा तीन मई तक पूरे देश में लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है, लेकिन कुछ असामाजिक तत्व के लोग लॉकडाउन का उल्लंघन करते हुए सड़क पर मटरगश्ती करते हुए नजर आते हैं। लॉकडाउन का शत प्रतिशत पालन कराने को लेकर amarpur थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने पूरी तरह से कमर कस लिया है। इसी कड़ी में बुधवार के दिन दर्जनों की संख्या में क्यूवाईटी फोर्स को लेकर amarpur क्षेत्र का दौरा करते हुए बाजारों में बाइक लेकर मटरगश्ती कर रहे युवकों की जमकर धुनाई करते हुए उठक बैठक कराई एवं लॉकडाउन का सख्ती से पालन करने का निर्देश देते हुए युवकों को छोड़ दिया। मौके पर थानाध्यक्ष ने बताया कि लॉकडाउन का पालन करना सभी देशवासियों का प्रथम कर्तव्य है, लेकिन कुछ युवक आदतन मजबूर होकर बाजारों में मटरगश्ती कर रहे हैं। ऐसे युवकों को चिन्हित करते हुए कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि इस बार की लॉकडाउन में काफी सख्ती किया गया है, जिसके तहत बाइक लेकर बाजारों में भ्रमण करना पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है। आदेशों की अवहेलना करने पर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। उन्होंने आम लोगों से अपील करते हुए कहा कि लॉकडाउन में बुजुर्गों का खास ध्यान रखें ताकि बुजुर्गों को संक्रमित बीमारी से बचाया जा सके। दूसरी तरफ पुलिस के सख्त रवैये को देखकर मटरगश्ती कर रहे युवकों में खासी हड़कंप देखी गई है। बांका जिला के amarpur थाना क्षेत्र के महोता गांव में पंचायत के मुखिया मृत्युंजय शर्मा के समक्ष सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ती दिखती नजर आ रही है एवं मुखिया तमाशबीन होकर सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ते देखते रहे। महोता गांव के वार्ड संख्या छह एवं नौ से सैकड़ों की संख्या में महिला एवं पुरुष वार्ड नंबर सात में स्थित खाद्यान्न डीलर वंदना कुमारी की दुकान पर पहुंचकर अनाज नहीं देने का आरोप लगाते हुए जमकर बवाल किया, जबकि वंदना कुमारी के पति मंटू चौधरी ने सभी लाभुकों से लाइन में दूरी बनाते हुए अनाज लेने की अपील की थी। मौके पर वार्ड संख्या नौ के सदस्य मुकेश कुमार, पंच सचिन मंडल, कैलाश मंडल, जयकांत मंडल, अजय मंडल, मनोज मंडल आदि ने डीलर पर आरोप लगाते हुए कहा कि चार दिनों से लगातार अनाज लेने के लिए दुकानों का चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन हर बार डीलर दूसरे दिन आने की बात कहकर डांटकर भगा देता है। लाभुकों को अनाज कम देकर पैसे पंद्रह रुपया यूनिट ले रहा है, जबकि सरकारी निर्देशानुसार तेरह रुपये पर यूनिट लेने का प्रावधान है। सबसे बड़ी आश्चर्य की बात है, इतनी भीड़ के द्वारा सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ते पंचायत के मुखिया आराम से बैठकर देख रहे थे। मामले को लेकर पंचायत के मुखिया मृत्युंजय शर्मा ने बताया कि आए दिन ग्रामीणों की भीड़ हमारे निवास स्थान पर आकर डीलर की मनमानी का आरोप लगाते हुए अनाज नहीं देने की शिकायत करते हैं। गुरुवार के दिन भी ग्रामीणों ने शिकायत की, जिस पर स्वयं डीलर के पास आकर सभी लाभुकों को पूरे वजन के साथ अनाज देने के लिए कहा गया एवं सरकार के द्वारा निर्धारित राशि ही लेने को कहा गया। आज bihar सरकार के द्वारा सभी डीलरों को पूरी ईमानदारी के साथ राशन वितरण करने का निर्देश दिया है, लेकिन कुछ डीलर अपनी मनमानी कर आम लोगों का शोषण करने में लगे हुए हैं।
अब बोरा हम निकाल रहे हैं, सब चपड़ी वाला ले रहा है, कोई बोलिए नहीं रहा है। जो ले लिया वो निकाल के चला गया और जो निकाल रहा है उसको नहीं दे रहा है।
मामला है कि जितना मेरा गांव का जनता लोग है ना सर, तो वही जो है आता है, बोलता है सुबह आना शाम को आना, ऐसे पाँच दिन छह दिन से घुरा रहा है।
हम्म।
आता है आदमी और घूर के चला जाता है। वहाँ जाकर हमको बोलता है कि नहीं दिया, आप कुछ नहीं कर रहे हैं, यही सब बोल रहा है।
आज चार दिन से दौड़ा रहा है सब जनता को, और हमको भी कहा दिया कि आप काहे के लिए हमको नहीं मिलेगा, कौन है आप, नहीं मिलेगा कम जाओ अभी नहीं मिलेगा, कल आना परसों आना, आते हैं अब चार दिन से यही यही रफ्तार हो रहा है, सबको घुमा रहा है।
चार दिन से सबको घुमा रहा है,
अनाज इसमें लिखे कम देते हैं।
हाँ कम दे रहा है।
कितना मिलता है?
पहले तो मना बत्तीस से तैंतीस मिलता है गेहूँ।
साढ़े चार किलो देता है एक आदमी, साढ़े चार किलो देता है।
एक आदमी
और पहले कितना मिलता था?
पहले पाँच किलो मिलता था।
अभी मुखिया का तो का तो पाँच किलो दे रहा है।
पहले साढ़े।
क्या?
panjwara थाना क्षेत्र के लखपुरा गांव में गुरुवार की सुबह दो पक्षों में हुई मारपीट में छह लोग घायल हो गए, जिसमें गंभीर रूप से घायल दो लोगों को इलाज के लिए मायागंज रेफर कर दिया गया। जानकारी के अनुसार लखपुरा गांव में खलियान विवाद में दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई, जिसमें एक पक्ष के विभीषण यादव, पिंटू यादव, सिंटू यादव, रामविलास यादव जख्मी हो गए। वहीं दूसरे पक्ष के जीवन यादव और विकास यादव भी घायल हो गए। इन घायलों को इलाज के लिए health and wellness centre Panjwara लाया गया, जहां गंभीर रूप से घायल विभीषण यादव और पिंटू यादव को बेहतर इलाज के लिए मायागंज रेफर कर दिया गया। वहीं मामले को लेकर दोनों पक्ष ने एक दूसरे के खिलाफ panjwara थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है, जिसमें एक दूसरे पर जान से मारने का आरोप लगाया है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। जमुई के झाझा से अपहृत टेम्पू चालक का शव Belhar थाना के चुरनिया पहाड़ के पास से सड़े गले अवस्था में बरामद किया गया है। शव की बरामदगी झाझा पुलिस की सूचना पर Belhar पुलिस के सहयोग से बरामद हुआ। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि रोज की तरह मृतक दिनेश यादव 17 मार्च को भी झाझा से अपने टेम्पू Belhar के सीमा क्षेत्र तक लाया था। इसी बीच उसका अपहरण कर हत्या कर पहाड़ी के पास छुपा दिया गया था। बाद में मृतका की पत्नी के द्वारा झाझा थाने में अज्ञात द्वारा अपहरण का मामला दर्ज कराया गया था। फिलहाल सबको झाझा पुलिस झाझा ले जाएगी। panjwara पुलिस ने थानाध्यक्ष मुरलीधर शाह के नेतृत्व में बुधवार की सुबह क्षेत्र के गोविंदपुर विक्रमपुर ग्रामीण पथ अंतर्गत नवनिर्मित विक्रमपुर पुल के पास से गश्ती के दौरान एक बाइक सवार धंधेबाज को बड़ी संख्या में देसी शराब के साथ गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार धंधेबाज की पहचान गोड्डा जिला के पोड़ैयाहाट थाना क्षेत्र के लीलादय गांव निवासी विश्वकर्मा यादव के रूप में हुई है। पुलिस ने उसके बाइक पर बंधे बैग से 300 मिलीलीटर मात्रा के इक्यानवे बोतल झारखंड उत्पाद का देसी शराब बरामद कर लिया है और तस्करी में प्रयुक्त ग्लैमर बाइक को भी जब्त कर लिया है। साथ ही गिरफ्तार तस्कर को बांका जेल भेज दिया गया है। बांका के amarpur थाना क्षेत्र के कोहिंदा गांव में जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों के बीच हुई मारपीट में दोनों पक्षों से चार लोग जख्मी हो गए हैं। जख्मी प्रथम पक्ष के विष्णु शर्मा एवं ब्रजेश शर्मा, दूसरे पक्ष के जख्मी सुशील शर्मा एवं अमित शर्मा का प्राथमिक उपचार स्थानीय रेफरल अस्पताल में किया गया। मामले को लेकर प्रथम पक्ष के विष्णु शर्मा ने बताया कि सुशील शर्मा जबरन मेरे जमीन पर दिए गए दीवार को तोड़ रहा था, जिसका विरोध करने पर सुशील शर्मा, अमित शर्मा समेत आधे दर्जन लोगों ने लाठी डंडा से प्रहार करते हुए जख्मी कर दिया। जबकि दूसरे पक्ष के जख्मी सुशील शर्मा ने बताया कि विष्णु शर्मा जबरन घर का गंदा पानी मेरे आंगन में बहा रहा था, जिसका विरोध करने पर विष्णु शर्मा, कैलाश शर्मा, अमरेंद्र शर्मा समेत दर्जनों लोगों ने लाठी डंडा से प्रहार करते हुए जख्मी कर दिया। मामले को लेकर दोनों पक्षों ने थाने में लिखित आवेदन देकर कार्रवाई करने की मांग की है। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि आवेदक के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है।
कोरोना वायरस महामारी के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए सरकार के द्वारा लगाए गए लॉकडाउन के मद्देनजर जहां एक और सरकार आम लोगों के लिए कार्य कर रही है, वहीं जरूरतमंद लोगों की सहायता के लिए सामाजिक कार्यकर्ता और जनप्रतिनिधि भी अपना योगदान दे रहे हैं। इसी कड़ी में Barahat प्रखंड के panjwara में जिला परिषद विजय किशोर सिंह ने क्षेत्र के माराटीकर, सिरादे नगरी, जानुकिता, panjwara, महादलित टोला, विधानचक, हटिया टोला सहित कई अन्य गांव में जरूरतमंद लोगों के बीच राशन सामग्री व मास्क का वितरण किया। इस दौरान सामाजिक दूरी का भी ध्यान रखा गया। मौके पर मोहन सिंह, पुतुल सिंह, सुनील सिंह, आनंद, अंकित रिसू सहित अन्य लोग मौजूद रहे।
समाज को जिनको की मतलब मेरा जो प्रयास था कि जिनको की सरकार के द्वारा राशन कार्ड नहीं है उनको मैं प्रयास करके दिया गया और जो गरीब तबका का आदमी था उसको दिया। हर एक टोला को मैं लगभग दे चुका, जैसे सिरादय, माराटीकर, नगरी, जानूकिता, बिदनाचक, आपका बनिया टोली, छोटा हरजन टोला, ब्राह्मण टोली, इस धोबी टोला, इस सभी टोला को मैंने लगभग तीन सौ चार सौ आदमी को दिया।